Hi Friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल My High Academy में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि डाइजेशन्स हमारे बॉड़ी में कैसे होता है जो फूड हम खाते हैं उसका डाइजेशन्स कैसे होता है Human body में डाइजेशन्स से लिए एक विसेश प्रकार का अंग होता है जिसे हम ultrimetri canal कहते हैं इसके सहाइता से ही हमारे body में digestion होता है ultrimetri canal mouth से start होता है और annus पे end होता है इसमें बहुत सारे organs भाग लेते हैं यह organs मिलकर digestive system का निर्मान करते हैं यह organs होते हैं mouth, isofungus, stomach, liver, smallest tines, largest tines यह सभी digestive system के organs हैं जब हम खाना खाते हैं तो दातों द्वारा इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काटते हैं और जीव के उपर कुछ taste burn होते हैं जिसके सहाइता से हमें taste का पता चलता है कि खाना कैसा है यहां से होते हुए यह fangrix में आता है और fangrix से फिर यह इसो-fungus में जाता है यहां पर एक process होता है जिस process को हम peristlysis कहते हैं आई बास समझ में अब यहां से होते हुए यह stomach में जाएगा stomach में आने के बाद जैसे ही stomach में इन करता है यहां पर इसका digestion स्टार्ट हो जाता है कि stomach के जो wall होते हैं जो दिवाल होते हैं उनसे gastric juice बस बनता है जो की gastric gland के द्वारा बनते है gastric gland जिनमें 3 तरह के cell होते हैं ये cell होते हैं mocus cell, auxintic cell, angiomogenia cell यह तीनोna cell मिलकर ही gastric juice का creation करते हैं इन juice में होते हैं HCL, Mucus and Pepsinogen ठीक है इन तीनों ही मिलकर जो इनके Inner Wall होते हैं Inner Wall से क्या आते हैं ये सभी Gastic Juice आते हैं इन Gastic Juice में Hydrochloric Alm, Mucus and Pepsinogen होता है जो Hydrochloric Alm होते हैं वो वैक्टेरिया को किल करने में मदद करते हैं ये हम भोजन के साथ जितने भी VIRUS वैक्टेरिया आते हैं उनसे हमें बचाने का कारे करता है इसका दूसरा काम भी होता है ये जो Pepsinogen होता है इसे ये Pepsin में चेंज करता है और फिर ये प्रोटीन को Pepton में चेंज करता है आई बात समझ में ये protein को क्या करता है पैप टोन में change करता है जिसके वज़ा से इसका जो digestion है वो अच्छी तरीके से हो पाता है इतना समझ में आया अब जो mucus होता है वो क्या करता है mucus हमें hydrochloric acid से बचाता है अगर mucus नहीं होगा तो hydrochloric acid जो stomach का inner wall है उसी को जलाना start कर दे हैं तो उस समय ऐसा होता है लंबे समय तक भूखे रहने के कारण जो hydrochloric acid होता है वो हमारे stomach के inner wall को जलाने लगता है जिससे की अलजर पैप्टिक होता है इसलिए कभी भी लंबे समय तक भूखे नहीं रहना चाहिए stomach में digestion के through जो भोजन का स्वरूप बनता है उसे हम कायम कहते है आई बास समझ में अब यहाँ जब यह इसका आधा digestion हो गया है अब इनका जो completely digestion होता है वो होता है small instant time में ठीक है तो यहाँ से food अब जाएंगे small instant time में ठीक है मैंने आपको बताया यहाँ पर जो भोजन का structure है उसे हम कायम कहते है आई बास समझ में यहाँ पर भोजन जब तया डाइजेस्ट हो जाता है आधा तो यहाँ से होते हैं अब उसका complete digestion कहा होगा उसका complete digestion होगा small instant time में इलियम में उसका absorption होता है तो जो food‐ setzen हो गए है उन फूड का digestion सी Courtney emoc电 अब आये देखते है इलियम का structure कैसे होता है ठीक है तो इलियम में Î में वीलि नाम का एक structure पाया जाता है ठीक है जब यह इलियम में आएगा तो इलियम में वीली नाम का स्ट्रक्चर पाया जAYगा। यहाँ जब food आते हैं तो food यहांως पे urgency आई बास मम अर्ध में НА का जा झाएंगे तो वह observe कर लिये जाएंगे आए गुपरिगा की जो फूट कर ली MOR और दिया जाते हैं और यहं ऐमनी आप ni जाएंगे डी में और फूट कर लागं का फूट कर ली रहता है और आप का एस्टोमक के ऊपर होता है just above होता है उसका लोकेशन यहां पे क्या होता है लीवर से बा में पर들 यह होता है यह क्या होता है क्या है ठीक है तो प爹ंक्रियाज और इससी तरीके से इनके भी जूस क्या होता एंग्ञें के लिए हैलफू समझ में आया अब इन लिवर से जो जूईस can उन दोनों जूईस के मदद से small instant high में augmentous से होता है अब जब यहां पे complete digestion हो जाता है तो मैंने आपको बताया जितने भी digestive होते हैं जो कि complete इन्का daar ho गया यह उन डायस्तिफ फूड को गया में उन कर दिया ज़ता हा ठीक है यह स्मॉल इस्टेटाइन का एक भाग है यहां पर ये जो विली है वो क्या करते हैं जो digestive food हैं उनको अब्सकर कर लेते हैं ठीक है और अब्सॉर्फ करके वहां उसको कहां भेzkते हैं तो जब ये food को अब्सॉर्फ करते हैं उन्हीं कित्रूँ हमको एनर्जी मिलती है यह डाइजेस्टीच फूट फीड कहा जाएंगे और वहाँ पर ब्रेकडाउन होकर हमें ATP एनर्जी देंगे जिसने की हमें ताकत मिलती है और हम किसी फीजर्ट को ईजली तरीके से कर पाते हैं हमें एनर्जी मिलती है लेकिन जो वहां हम रेक्टम करते हैं यह undigested food वहीं पर store होते रहते हैं और फिर जाकर यह एनस के थुरू हमारे body से बाहर remove हो जाते हैं आई बास समझ में एनस के रास्ते यह हमारे body से remove हो जाता है तो आपने देखा कि कैसे अल्रिमेट्री कैनल जिता है माउस से स्टार्ट होकर स्टुमक और स्टुमक से होते हुए यह क्या लार्जस्ट टाइंस और फिर एनस में जाकर इंड हो गया इसी तरीके से हमारे पूरे body में और भाना पच्थता इतना बाद समझ में आया अपको छोटे याद के द्वार जो बोज़न एबसॉफब किए जाते हैं उस में के जो फॉर्म होते है यानि जिस फॉर्म में उस सम्में बोजन होता है उसे हम चायल करते हैं ठीक है इतना समझ में है और उसके बाद जो अपचा बोजन होता है वो कैसे हमारे वर्डी से बाहर निकलता है तो वो एनस के तुरू बाहर निकल जाता है